नमस्कार दोस्तों, मैं हरीश भारद्वाज Gyanpeeth Institute में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि हमने बताया था, वो आपको 45 दिन के अंदर हम पीईटी का कंप्लीट कोर्स कराएंगे, कुछ भी आपका नहीं छूटने वाला। तो इसी सीक्वेंस में हम औरंगजेब की बात करेंगे और औरंगजेब किसी भी एग्ज़ाम के लिए इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की नीड नहीं है। आप जब आपका मेंस होगा तब भी अगर इस टॉपिक में कोई भी क्वेश्चन होगा तो वो इससे बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि अल्टीमेटली आपको सिलेक्शन लेना है। और एक बात मैं क्लियर कर देता हूँ, प्रिपरेशन के लिए आपको इतना पढ़ना पड़ेगा। अगर आप वास्तव में सफल होना चाहते हैं तो जो आपको दिया जा रहा है आपको उसको पढ़ना ही पड़ेगा। उसको बार-बार वीडियो को देखिए, अपने नोट्स बनाइए, क्योंकि इतना समय है, डेढ़ महीने का समय है। आप दिन रात एक कर दो, मेहनत करो, सफलता ज़रूर मिलेगी। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि हम केवल ऐसे ही कुछ भी देख देख के हासिल कर लेंगे, ऐसा नहीं होगा। जो सीक्वेंस में यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है आप उसको लगातार पढ़ते रहो, उससे बाहर कुछ नहीं आएगा। ये हम आपको प्रॉमिस कर रहे हैं, सब कुछ आपको मिलेगा, आपकी सफलता 100% हम सुनिश्चित कर रहे हैं। बस आप क्लासेस को कंटिन्यू रखिए, ठीक है, और उसको रिवाइज करते रहिए। और मैं आपको बता चुका हूं कि ये ज़रूरत है, इतना आपको पढ़ना होगा, सब कुछ आपको यहीं से मिलेगा। चलिए शुरुआत करते हैं औरंगजेब। देखो, औरंगजेब के बारे में सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए, इन भाई साहब का जन्म हुआ था दोहाद में, ठीक है। इसमें कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो बहुत एफ ए की टाइप की होती हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी आ जाते हैं जो अब तक पूछे नहीं गए हैं, लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं, तो वो भी हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। जो एफ ए क्यू टाइप की चीज़ें होती हैं वो तो आपके दिमाग से स्लिप नहीं होंगी, उसका आपका एक अच्छा रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं, इनका जन्म हुआ था दोहाद गुजरात में, इनका 1618 में जन्म होता है। क्योंकि इनका अधिकांश समय नूरजहाँ, नूरजहाँ आपको याद आ रही होगी, ये जहांगीर की पत्नी थी, हैं। और आपको एक बात बताया था नूरजहाँ के बारे में, हमने जहांगीर में सब कुछ बताया था। तो इनका अधिकांश समय इनकी दादी, ये इनकी दादी हुई ना, अधिकांश समय इनकी दादी के पास बीता था। और इसने अपनी पुत्री का नाम भी, जो इनका वास्तविक नाम था मेहरुन्निसा, मेहरुन्निसा, मेहरुन्निसा मैंने बताया था, मेहरुन्निसा किसका नाम था, नूरजहाँ का। तो जो उनका वास्तविक नाम था उसी नाम पर इसने अपनी एक पुत्री का नाम भी रखा, यानी कि इनके, इसे अपनी दादी से बहुत प्रेम था, ये दर्शाता है। अपनी पुत्री का नाम भी इसने नूरजहाँ के वास्तविक नाम पर रखा, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि नूरजहाँ की पुत्री, ये नाम पूछा जा सकता है, या सॉरी पुत्री नहीं, औरंगजेब की पुत्री, औरंगजेब की पुत्री का इसमें से क्या नाम था, या ये पूछा जा सकता है नूरजहाँ का वास्तविक नाम क्या था, बहुत पूछा जाता है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन छोटे-छोटे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर पहली बार इनका राज्याभिषेक कब हुआ, और ये तो बहुत ही ज़्यादा पूछे जाने वाली बात है, आपसे पूछा जा सकता है कि ऐसा कौन सा मुगल बादशाह था जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ, तो ये औरंगजेब था। सबसे लंबे समय तक इसने शासन किया था।
अकबर ने भी सबसे लंबे समय तक किया, इसने भी, यानी कि दोनों ने उनचास साल उनचास साल तक शासन किया था। यानी अकबर के बाद फिर औरंगजेब ही हुआ जिसने इतने समय तक शासन किया, बाकी फिर किसी ने इतने समय तक शासन नहीं किया, क्योंकि ये हिंदू का बहुत विरोधी था। इसने मंदिरों को तोड़वा दिया था, इसने इस्लाम में कन्वर्ट कराने की भरपूर कोशिश की थी, बहुत ज़्यादा यहाँ पर हिंदू कन्वर्ट हुए थे मुस्लिम में। तो इसने बहुत टाइप के ऐसे अभियान चलाए थे जो इसकी बातों को नहीं मानता था, उसकी गर्दन कटवा देता था, हत्या कर देता था। सिखों को इसने मुस्लिम में कन्वर्ट कराने का भरसक प्रयास किया और बहुत सारे लोग इसके बातों में आकर हिंदू धर्म में कन्वर्ट हो गए, बहुत सारे नहीं हो पाए। लेकिन कमाल की बात बता दें आपको, हिंदू मंदिर को तोड़ने में जो हिंदू सेनापति थे उनकी भूमिका कम नहीं थी, क्योंकि औरंगजेब ऐसा था जिसकी सेना में सबसे ज़्यादा सेनापति हिंदू हिंदू थे। तो हिंदू सेनापति सबसे ज़्यादा किस मुगल सेना में थे, अगर ये क्वेश्चन आता है तो औरंगजेब का नाम याद रखना, क्योंकि इसने बहुत ज़्यादा हिंदुओं को मुस्लिम में कन्वर्ट करवाया, वो मुस्लिम में कन्वर्ट हो गए थे। सबसे ज़्यादा हिंदू सेनापति औरंगजेब में थे और इसने सबको मुस्लिम में कन्वर्ट कराने का प्रयास किया। यहाँ पर दो बार पूछा जा सकता है कि किस मुगल सम्राट का दो बार राज्याभिषेक हुआ, तो ध्यान रखना पहली बार आगरा में हुआ और दूसरी बार देवराई का युद्ध। मैंने आपको सामूगढ़ का युद्ध, धर्मट का युद्ध, देवराई का युद्ध, ये तीनों उत्तराधिकारी के युद्ध थे। और ये किस किस के बीच में हुए थे? दारा शिकोह। और किसके बीच में हुए थे भाई? शाहजहां, शाहजहां के बेटे थे ना दारा शिकोह भी, जो बहुत योग्य था। तो दारा शिकोह, ये मैं बता चुका हूँ आपको दारा शिकोह और इसके युद्ध के बारे में, आप शाहजहां वाली वीडियो देख के इसको सम सुन सकते हैं। सामूगढ़ का, धर्मत का, ये पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है, कि इसमें से धर्मत का युद्ध किन दो के बीच में हुआ, तो आप इसको कनेक्ट करो चीज़ों को। तो यहाँ पर देवराई का फाइनल युद्ध हुआ था, इसके बाद में इसने दिल्ली पर अपनी सत्ता हासिल की। इसका गुरु था मीर मोहम्मद हकीम, ये कोई इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं है खैर इसके गुरु की। अगला, ये सुन्नी धर्म, मैंने बताया था ये ईरानी से बहुत ज़्यादा इनके आगोश में आ चुके थे। तो उस समय जब इनका धर्म शिया अपना लिया था इन्होंने, मतलब जो शिया धर्म थे तो उन्होंने शिया अपना लिया था, लेकिन इसने सुन्नी, सुन्नी धर्म को फिर से अपनाया। तो हमने बताया था इस शुरुआत में सुन्नी ही थे, तो सुन्नी के बाद में शिया हुआ था। आपको बताए थे ये सारी चीज़ें, अगर आप मुग़ल की सारी वीडियो देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो इसने सुन्नी धर्म फिर से अपनाया, तो ये शिया ना होकर इसने सुन्नी अपनाया। तो ये सुन्नी धर्म को मानता था और इसको जिंदा पीर कहा जाता था। बहुत ही इंपॉर्टेंट एक लाइन का क्वेश्चन, इसमें से जिंदा पीर किसको बोला जाता है? औरंगजेब। ऐसे क्वेश्चन ही आएंगे आपके जो एग्जाम आप पीईटी का देने जा रहे हो, इसमें सिंपल ऐसा ही क्वेश्चन आएगा कि इसमें किसको जिंदा पीर बोला जाता है, तो वो है औरंगजेब। किसी भी वनडे एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं।
अब पुरंदर की संधि, अब इसने क्या काम किया था शिवाजी को घेरने के लिए, मराठा में पढ़ेंगे शिवाजी और इसके बीच में बहुत टसन रही थी, ठीक है, मराठा में शिवाजी को अच्छे से पढ़ेंगे हम लोग। तो इसने घेरने के लिए इसको क्या किया था, जयसिंह को भेजा। अब जयसिंह ने इसको घेर भी लिया था, लेकिन उसके बाद में इसने, क्योंकि जो औरंगजेब का मेन मकसद था वो था बीजापुर पर कब्जा करना, तो इसने सोचा कि इसके साथ संधि कर लेते हैं, संधि करके ही हम बीजापुर को जीत सकते हैं। गोलकंडा और बीजापुर को ये जीतना चाहता था, तो जीता, लेकिन कुछ टाइम बाद जीता। जब इसने सोलह सौ पैंसठ में संधि कर ली जयसिंह और शिवाजी के बीच, तो ये तो हमसे पूछा जा सकता है कि पुरंदर की संधि किन किन के मध्य हुई थी, ठीक है, तो औरंगजेब के कार्यकाल में हुई थी, तो जयसिंह को भेजा था औरंगजेब ने, तो जयसिंह और शिवाजी के मध्य ये संधि हुई थी। दूसरी बात, सोलह सौ छियासठ में आगरा किले में शिवाजी उपस्थित हुए। संधि के बाद देखो धोखा दिया। अच्छा, धोखा तो अकबर ने भी बहुत दिया था, बहुत धोखेबाज थे अकबर भी, बताएंगे एक आपको देखने को मिलेगा, लेकिन फिर भी लोग महान बोलते हैं, तो आपको कुछ ऐसी घटना देखने को मिलेगी, आपको लगेगा कि किस बात के महान थे ये। तो चलिए आगे देखेंगे। तो यहाँ पर आगरा किले में शिवाजी उपस्थित हुए। यहाँ शिवाजी को कैद कर जयपुर भवन में रखा गया था। पूछा जा सकता है, छोटे-छोटे क्वेश्चन बनेंगे, मैं आपको फिर बता रहा हूँ, छोटे-छोटे क्वेश्चन ही बनते हैं, ठीक है, बहुत छोटे-छोटे, लेकिन जब तक आप इनको बार-बार नहीं सुनोगे उन क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाओगे, और इनको सुनोगे तो उस क्वेश्चन का जवाब चुटकियों में दे दोगे। तो यहाँ पर इस्लाम स्वीकार नहीं करने पर सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर, गुरु तेग बहादुर की हत्या इन्होंने कर दी, ठीक है। तो हमसे पूछा जा सकता है कि तेग बहादुर की हत्या किस मुगल सम्राट ने की थी। देखो इससे पहले भी मैंने बताया था, फांसी लगवा दी थी इसने गुरु अर्जन देव को, ठीक है। तो वो, अ, उसके बाद आप देख रहे हो औरंगजेब ने भी क्या काम किया था, तेग बहादुर की हत्या करा दी थी। तो गुरु तेग बहादुर आप सभी जानते होंगे इस बात को, बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, ये बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है कि औरंगजेब ने इसमें से किस सिख गुरु की हत्या कर दी थी। तो गुरु तेग बहादुर, ये ऐसा भी पूछा जा सकता है गुरु तेग बहादुर की हत्या इसमें से किल, किस मुगल सम्राट ने की थी। तो औरंगजेब आपको याद रखना है, अर्जुन देव औरंगजेब नहीं, मतलब आ और आ ये मैच नहीं कर रहे हैं। गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने की थी। अब इसने जजिया कर पुनः लागू कर दिया। जजिया कर के बारे में हम बता चुके हैं, जो तीर्थ यात्रा कर लिया जाता है हिंदुओं से वो जजिया कर था, ठीक है। ब्राह्मणों पर भी जजिया कर पुनः लागू करने का कार्य इसने कर दिया था। आपको पता है ब्राह्मणों पर पहले जजिया कर सबसे पहले किसने लगाया था, ठीक है, आप कमेंट करके बताओ। दिल्ली सल्तनत में बताई थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। फिरोज शाह तुगलक ने जजिया कर ब्राह्मणों पर भी लगाया था। तो इसने जजिया कर दोबारा से शुरू कर दिया था, क्योंकि अकबर ने हटा दिया था जजिया कर को, इसने फिर से शुरू कर दिया था। जहां आरा, जहां आरा इसकी बहन होगी, क्योंकि जब शाहजहाँ की बेटी है तो उसकी बहन हो गई। तो जहाँ आरा इसकी बहन है औरंगजेब की, तो जहाँ आरा को इसने एक उपाधि दी थी साहिबाद उज जमानी, ठीक है। तो पूछा जा सकता है कि साहिबाद उत जमानी किसको बोला जाता है? साहिबाद उत जमानी जहाँ आरा को बोला जाता है। साहिबाद उत जमानी जहाँ आरा, औरंगजेब की बहन, क्योंकि इसने शाहजहाँ को तो बंदी बना दिया, ये बात मैं आपको बता चुका हूँ। शाहजहाँ के टाइम पर जो शाहजहाँ की बात है उसको जरूर देख लो, तभी आप इस वीडियो को देखो। सोलह सौ उनहत्तर में औरंगाबाद में बीबी का मकबरा बनाया। एक्चुअल में क्या था, बीबी का मकबरा औरंगजेब ने बनाया, बनाया मतलब बनवाया, लेकिन इसमें इसका जो बेटा था, ठीक है, अपनी इसका जो बेटा था, इसने अपनी जो दिलराज बानो, दिलरास बानो बेगम या रबिया उद दौरानी का किला बोला जाता है, ठीक है। तो इसका बेटा था आजम शाह, इसने अपनी माँ की याद में माँ की कब्र के ऊपर ये मकबरा बनवाया था। उसने कोशिश की थी कि ये मकबरा ऐसा होना चाहिए जो ताजमहल को मात दे जाए, लेकिन ताजमहल के आसपास भी नहीं ठहरता है। इसको नकली ताजमहल लोगों ने बोलना शुरू कर दिया, इसको छोटा ताजमहल भी बोला, बहुत सारे तरह से, मतलब ताजमहल की नकल, नकली ताजमहल, छोटा ताजमहल, इस टाइप के इसकी उपसंग, इसकी संज्ञा दी गई थी। क्यों? क्योंकि औरंगज़ेब इतना पैसा नहीं दे पाया, ठीक है, सहायता की थी औरंगज़ेब ने, बनवाया अपनी पत्नी के लिए और इसने अपनी माँ के लिए, लेकिन ये ताजमहल का मुकाबला नहीं कर पाया। तो बीबी का मकबरा पूछा जा सकता है कहाँ पर है, तो ये कहाँ पर है, ये औरंगाबाद में है, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है ये औरंगजेब ने बनवाया था, औरंगाबाद ये लिखा हुआ है, ठीक है, तो औरंगाबाद में है। और हमसे अगर पूछा जाए किसने बनवाया तो औरंगजेब ने बनवाया। अगर ऑप्शन में आजम शाह होता है तो आजम शाह टिक करोगे, ठीक है, क्योंकि आजम शाह ने है एक्चुअल में ये आ, इसकी सहायता से, औरंगजेब की सहायता से ही इसको तैयार करवाने का कार्य किया था। या पूछा जा सकता है रबिया उद दौरानी, ये नाम भी आप याद कर लो, रबिया उद दौरानी का मकबरा कहाँ पर है, तो वो भी कहाँ है, औरंगाबाद, क्योंकि एक ही बात है, रबिया उद दौरानी। ये देखो मकबरा आपको लग रहा है ताजमहल की तरह लग रहा है नहीं, लेकिन ये ताजमहल से बहुत ही फीका है अगर आप इसको नज़दीक से देखोगे तो। आगे बात करते हैं दोस्तों, देखो ये मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, कई जगह ये फैक्ट सोलह सौ पिचासी लिखा होता है, मैंने आपको पहले ही बताया है, जहाँ पर जो गलत चीज़ लिखी हुई है किसी भी बुक में, ठीक है, वो गलत है। इसका सही फैक्ट है सोलह सौ छियासी। इसने सोलह सौ छियासी में बीजापुर को जीता था और सोलह सौ सतासी में इसने गोलकुंडा को जीता था। तो ये दो महत्वपूर्ण बातें ध्यान रखनी है, सोलह सौ छियासी में बीजापुर और फिर सोलह सौ सतासी में गोलकुंडा। क्वेश्चन भी आ चुका है एक बार, देखो लूसेंट की बुक में दिया हुआ है सोलह सौ पिचासी, क्योंकि सारी बुक्स जो होती हैं, मैंने आपको बताया कि सारे डेटा ऑथेंटिक नहीं होते हैं, हम यही काम करते हैं, जो अनऑथेंटिक चीज़ें होती हैं उसको ऑथेंटिक कर देते हैं। आपके एग्जामिनेशन के लिए जितनी चीज़ें ज़रूरी होती हैं, जो आपके syllabus के अकॉर्डिंग पॉइंट टू पॉइंट हैं, वो आपको यहाँ पर दी जा रही हैं। आपको मैं क्लियर कर देता हूँ, ये आपकी लूसेंट की जो बुक आती है उसमें इसकी डेट सोलह सौ पचासी दी हुई है। एक बार क्वेश्चन भी आ चुका है, उसमें सोलह सौ पचासी भी ऑप्शन था, छियासी भी था, सतासी भी था। तो बताओ क्या करें, तो वो फैक्ट नहीं चल पाया वहाँ पर, जो आयोग ने आंसर माना सोलह सौ छियासी ही माना। क्यों? क्योंकि सही फैक्ट यही है सोलह सौ छियासी। और जितने भी ऑथेंटिक बुक्स हैं, जितने भी गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग जो साइट से हमें डेटा मिलता है वो मिलता है सोलह सौ छियासी। तो ऐसी चीज़ आपकी गलत ना हो जाए, बाद में पता चले कहीं आरोप लगाते रहो कि आयोग ने गलत आंसर की दे दी, ऐसा नहीं है। सही फैक्ट यही है सोलह सौ छियासी। तो मैं तो खैर ये एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मैं आपको कई बार बोल चुका हूँ कि यहाँ पर जो भी मिलता है वो पूरी तरह से बहुत ही ऑथेंटिक मिलता है, जो वास्तव में सही है, जो आयोग के हिसाब से सही होता है, जो बुक्स के हिसाब से सही होता है और जो गवर्नमेंट साइट्स के हिसाब से सही होता है, एनसीईआरटी जैसी ऑथेंटिक बुक से जो सही होता है वो ही आपको मिलता है। सोलह सौ सतासी में गोलकुंडा को इन्होंने मुगल साम्राज्य में मिला लिया। इस समय गोलकुंडा का शासक अबुल हसन कुतुब शाह था। ठीक है, खैर ये कोई इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं है क्योंकि आपके मुगल साम्राज्य पे बेस्ड ज़्यादा चीज़ें देखनी है, गोलकुंडा पर नहीं। अब क्योंकि मैंने नाम इसलिए बता दी यहाँ पर कि औरंगजेब ने गोलकुंडा के किले को उसी तरह चाबियों से खोला जैसे अकबर ने असीरगढ़ के किले को खोला था। अकबर ने असीरगढ़ के किले को कैसे खोला था, असीरगढ़ के लिए भी कहानी है। अकबर ने यहाँ धोखा दिया था, मैं बता रहा हूँ धोखेबाज था ये भी। कैसे? जब असीरगढ़ के किला पर अकबर की सेना ने बहुत सारी कोशिश कर ली और वो उस पर अधिकार नहीं कर पा रहे थे, तो उन्होंने अपना दो दूत भेजा बहादुर शाह पे कि हमारे बादशाह आपसे बात करेंगे और आप निश्चिंत रहो, आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। जैसे ही वो बातचीत के लिए आया, सैनिकों ने उसके पीछे से खंजर खोप दिया, बहादुर शाह के खंजर खोप दिया। तो बहादुर शाह ने बोला कि आपने मुझे धोखा दिया। तो अकबर ने बोला राजनीति में सब चलता है, धोखा कुछ नहीं होता है, किसी भी तरीके से जीतना है यही राजनीति है। तो विश्वासघाती भी था, धोखेबाज भी था, बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं, लेकिन फिर भी इसको महान बोला जाता है। क्यों बोला जाता है वो यहाँ पर हम डिस्कस करने लायक एक प्लेटफॉर्म नहीं है, लेकिन जो भी है, अकबर महान तो अकबर महान, अशोक महान तो अशोक महान, लेकिन इतना ज़रूर है कि महानता के जो कार्य किए हैं हमें वही देखने हैं, ठीक है, या जो हमें पढ़ाया जाता है हमें वही देखना है। चलिए हम बात करते हैं यहाँ पर औरंगजेब ने गोलकुंडा के उसी तरह खोला जैसे अकबर ने असीरगढ़ के किले को खोला था।
औरंगजेब के पुत्र अकबर ने भी इसके खिलाफ विद्रोह किया था। पूछा जा सकता है कि औरंगजेब का ऐसा कौन सा पुत्र था जिसकी वजह से उसके अभियान फीके पड़ गए या जिसकी वजह से उसकी ग्रोथ रुक गई थी, तो वही था अकबर। उसका नाम भी अकबर था, ठीक है। तो ये अकबर दूसरे हो गए। तो यहाँ पर अकबर ने इसके खिलाफ विद्रोह किया था। औरंगजेब के शासन का जो आधार था वो कुरान थी। संगीत पर पाबंदी लगा दी थी, लेकिन फिर भी ध्यान रखना, इसने ये संगीत पर पाबंदी जिसने लगा दी थी, लेकिन खुद बीना बजाता था, खुद बीना बजाने में दक्ष था। और इसके टाइम पर भारतीय शास्त्रीय संगीत पर सबसे ज़्यादा पुस्तकें भी लिखी गई थी, लेकिन फिर भी इसने संगीत पर पाबंदी लगा दी। तो पूछा जा सकता है कौन सा मुगल बादशाह था जिसने संगीत पर पाबंदी लगा दी, तो वो औरंगजेब था, ठीक है। औरंगजेब का कार्यकाल बहुत ही खतरनाक था, ठीक है। पचास, लगभग पचास साल ही मानो, उनचास साल इसने शासन किया और ये बहुत ही ज़बरदस्त था। इसने हर वो कोशिश करी थी जिससे हिंदू मुस्लिम में कन्वर्ट हो, सिख मुस्लिम में कन्वर्ट हो। मतलब ये बस यही चाहता था कि किसी भी, देखो इसने इसको जेहाद का नाम दिया था, मैं यहाँ पर बताता हूँ जेहादी का इसका क्या मतलब था। इसके जेहाद का मतलब ये था कि दारुल हर्ब यानी कि गैर मुस्लिम देश, काफिरों का देश, काफिरों मतलब जहाँ पर गैर मुस्लिम देशों में मुस्लिम रहते हैं वो काफिरों का देश होता है। दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम यानी इस्लाम का देश में परिवर्तन करने को इसने अपना मुख्य लक्ष्य माना। तो जब ये खुद चाहता था कि हम दारुल इस्लाम बना लें, दारुल इस्लाम का मतलब पूरा इस्लाम ही इस्लाम हो जाए, यानी हिंदू नहीं रहे, पूरी तरह से क्या हो, इस्लाम हो, मुस्लिम कंट्री हो हमारा, ये जब इसकी सोच थी तो नो डाउट इसने सिखों को बहुत प्रताड़ित किया, हिंदुओं को बहुत प्रताड़ित किया। और ये औरंगजेब के टाइम पर उनचास सालों में सबसे ज़्यादा हिंदू मुस्लिम में कन्वर्ट हुए थे, सबसे ज़्यादा संख्या, बहुत सारे हिंदू, ठीक है, आज भी बहुत सारे मुस्लिम आपको आज भी मिलेंगे, बहुत सारे, ठीक है, जिनके पूर्वज हिंदू थे लेकिन औरंगजेब की तलवार के आगे वो झुक गए और उन्होंने मुस्लिम धर्म अपना लिया, ठीक है। तो इस तरह का राज था किसका, औरंगजेब का। यहाँ पर इसने दारुल इस्लाम को ही इसने जिहाद माना। तो ये जिहाद या जिहाद का जो नारा लगता है उसका मतलब इसने माना कि दारुल इस्लाम यानी कि किसी भी तरीके से हम अपना इस्लाम देश बना लें। इसके यहाँ पर एक फ्रांसीसी यात्री था फ्रांकोइस वर्नियर, नाम ध्यान रखना, फ्रांकोइस वर्नियर, ये औरंगजेब का चिकित्सक था, ठीक है। तो अगर पूछ लिया जाए, ये पूछने लायक बात है वैसे कि औरंगजेब के टाइम पर कौन सा यूरोपियन था जो उसका चिकित्सक था या कौन सा यूरोपियन इसमें से था, तो फ्रांकोइस बर्नियर, ध्यान रखेंगे इसका नाम। अब औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है 1707 में, ठीक है। इसका मकबरा बड़ा इंपॉर्टेंट है, खुलदाबाद, जो रोजा के नाम से जाना जाता है, तो पूछ लिया जाएगा। देखो सबके मकबरा बहुत ही महत्वपूर्ण है, मैचिंग में मैचिंग में तो खैर क्वेश्चन पीईटी में नहीं आएंगे, लेकिन आपके यहाँ सिंगल जो आता है ना कि इसमें से औरंगजेब का मकबरा कहाँ है, तो खुलदाबाद, लाहौर ऐसा लिखा हो सकता है, तो खुलदाबाद टिक करना है, ठीक है। सबके मकबरा, बाबर का मकबरा, अकबर का मकबरा जो सिकंदरा में है, हुमायूं का मकबरा, सबके मकबरा आपको पता होने चाहिए। तो इसका मकबरा कहाँ पर है? खुलदाबाद। अब जजाऊ का युद्ध कब हुआ था? एक और युद्ध ध्यान रख लो, जजाऊ, ये भी उत्तराधिकारी युद्ध था। तो इसकी मृत्यु के बाद 1707 में बहादुर शाह प्रथम और आजम शाह के मध्य हुआ था, मतलब दोनों इसके बेटे थे, बहादुर शाह और आजम शाह, ठीक है। तो इतना हमें औरंगजेब के बारे में पढ़ना है, आप इसको बार बार पढ़ें, इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला एग्जाम में, चिंता नहीं करनी है, एक क्वेश्चन इससे बाहर नहीं मिलेगा। तो चलिए हम बात करते हैं कुछ क्वेश्चंस की। आज दो चार क्वेश्चंस आपको करा देते हैं, इससे आइडिया लगे कैसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। तो इसमें से किसका दो बार राज्याभिषेक हुआ, ये सब पूछे गए क्वेश्चंस ही हैं। तो ये औरंगजेब का हुआ था, नो डाउट। अगला, निम्न युद्धों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। अब जैसे मान लो आप ऐसे समझो, भले ही आप, चलो आप सरनाल युद्ध नहीं जानते सपोज, तो आप या आप कुछ भी नहीं जानते, चलो आप ये भी नहीं जानते, ये भी नहीं जानते, वैसे तो खैर ये युद्ध तो अभी आपको बताए थे मैंने, हैं, लेकिन आप भूल गए, तो आप ऐसे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में एक बार ऑप्शन देख लिया करो, क्या पता ऑप्शन ऐसे हो कि जो आप जितना भी जानते हो इसके अकॉर्डिंग टिक कर पाओ। जैसे आप दो ही युद्ध जानते हो तो उसके हिसाब से आप टिक कर पाओ। तो अब यहाँ पर देखो धर्मत का तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये कब हुआ था? ये दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच हुआ था, दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच हुआ था। जजाऊ का युद्ध औरंगजेब के पुत्रों के बीच हुआ था, बहादुर शाह प्रथम और ये जो थे आसफ शाह। तो यहाँ पर क्या है कि जब आपको ये पता चल गया कि भाई ये तो इससे पहले हुआ था, यानी कि किसी भी हालत में हमारा जो ऑप्शन है वो क्या होना चाहिए भाई, सबसे बाद का फोर होना चाहिए, क्योंकि यही औरंगजेब के बाद यही युद्ध हुआ था। बिलग्राम का सपोज आपके दिमाग से स्लिप हो गया, लेकिन इतना तो पता ही होगा कि ये पहले ही हुआ था। डेट भी याद रखने की जरूरत नहीं है। तो हुमायूं और शेर शाह सूरी के बीच में हुआ था, शेर शाह सूरी के बीच में हुआ था। तो बिलग्राम का युद्ध तो बहुत ही बहुत महत्वपूर्ण युद्ध भी है ये, है बहुत महत्वपूर्ण युद्ध है। तो हम ऑप्शन के हिसाब से क्या करेंगे कि भाई सबसे बाद में फोर आए, तो आपका बी ऑप्शन ऐसा है जिसमें सबसे बाद में फोर आ रहा है। और वैसे भी देखो अगर आप इसको सही तरीके से चलोगे तो सबसे पहले सेकंड युद्ध हुआ था, बिलग्राम का युद्ध। चलो मैं आपको सरनाल युद्ध के बारे में बता देता हूँ। ये जो सरनाल का युद्ध हुआ था ये गुजरात अभियान है, कुछ नहीं है। सरनाल युद्ध क्या है? अकबर का गुजरात अभियान, गुजरात विजय।
ठीक है, गुजरात विजय ये पंद्रह सौ बहत्तर में हुई थी। तो ये अकबर के टाइम पर सरनाल का युद्ध हुआ था। अगर मान लो आपसे पूछा जाता है सरनाल का युद्ध किस साल हुआ था, पंद्रह सौ बहत्तर में हुआ था, या किस शासक के द्वारा ये युद्ध किया गया, ये ऐसा पूछे के चांस ज़्यादा है क्योंकि बहुत ज़्यादा डेट्स बहुत ज़्यादा नहीं आएंगी। तो ये अकबर के समय का था, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ऑप्शन हो जाएगा बी। आगे देखते हैं, धर्मत का युद्ध किसके मध्य लड़ा गया? तो धर्मत का युद्ध किसके मध्य लड़ा गया, ये तो बहुत ही सिंपल बात हो जाएगी। किसके मध्य लड़ा गया? ये था औरंगजेब और दारा शिकोह। औरंगजेब ने दक्षिण में किन दो राज्यों को जीता, ये भी आपसे पूछा गया क्वेश्चन है। तो बीजापुर और गोलकंडा को जीता, इसमें कोई डाउट नहीं है, ये तो हमने आपको बताया था पंद्रह सौ ये छियासी और सतासी में, ठीक है। ये देखो मैंने आपको बताया था सोलह सौ सतासी छियासी, सॉरी, ये मैंने यहाँ पर आपको बताया था, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, ठीक है। आप देख लो, दो चार क्वेश्चन और करेंगे। ये सोलह सौ सतासी सोलह सौ छियासी में यहाँ पर देखो अगला, किसने जजिया पुनः लगाया? तो ये भाई साहब औरंगजेब ही थे, ठीक है, इन्होंने फिर से जजिया लगा दिया। बीबी का मकबरा, तो कौन है ये? औरंगजेब ने बनवाया। अगर इसके बेटे का नाम होता तो वो टिक करते, नहीं तो क्या हो गया, औरंगजेब। अगला क्वेश्चन, औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ क्या है? तो जिहाद का अर्थ दारुल इस्लाम है। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे छोटे से, दारुल इस्लाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण। देखो मैंने आपको ये पहले ही बता दिया था, ठीक है, जब मैं आपको साझा पढ़ा रहा था उस समय मैंने बताया था कि मोती मस्जिद दिल्ली लाल किले के अंदर किसने बनवाई थी, औरंगजेब ने। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, तो ये बनवाई थी औरंगजेब ने, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी। तो इस तरह से देखो क्वेश्चन से कुछ नहीं है, आप बहुत सारे भी कर लोगे, लेकिन उससे बस एक आइडिया लगता है कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मतलब किस लेवल के पूछे जाएंगे। ऐसा ही लेवल होगा, ठीक है, इससे ज़्यादा कोई लेवल नहीं होगा, छोटी-छोटी चीज़ें पूछी जाएंगी। लेकिन ये समझ लो कि ये फैक्ट्स पर बेस्ड होती हैं। आप इस वीडियो में मैंने जितनी भी चीज़ें आपको बताई, आप उसको बार-बार पढ़ो, बार-बार देखो। तो आप बार-बार का मतलब, जैसे अब हमारे पास लगभग डेढ़ महीने का समय है, तो जो भी आपको डेली यहाँ से दिया जा रहा है आप उसको कम से कम एक दो बार देख लोगे या अपने नोट्स बना लोगे, या फिर आपको पीडीएफ मिल जाएगी t dot M E Gyanpeeth institute, T dot M E Gyanpeeth institute पर आप जाओ, ठीक है। ये क्या है, हमारा टेलीग्राम का चैनल है, यहाँ पर हम आपको पीडीएफ दे देते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लो, पीडीएफ को देख कर पढ़ाई कर लो, ठीक है, या अपने नोट्स बना लो, सब कुछ आपको यहाँ पर मिल पा रहा है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं, ठीक है। आप पढ़ते रहिए, thank you.